नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका इस बुलेटिन में। मैं हूं आपके साथ अवंतिका श्रीवास्तव। आइए सबसे पहले देखते हैं पांच बड़ी खबरें जिनको लेकर सबसे पहले बुलेटिन में चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात नीमच की होगी, जहां रफ्तार का कहर देखने को मिला है। गंभीर सड़क दुर्घटना यहां पर हुई है, इससे जुड़ी हुई जानकारी आपके साथ साझा करेंगे। रायपुर की भी बात करेंगे, जहां चाकूबाजी की वारदातें थमने का नाम नहीं ले रही हैं। एक बार फिर से युवक पर चाकू से हमला किया गया है। तीसरी खबर भिंड की होगी, जहां देखते ही देखते एक दुकान में अचानक से भीषण आग लगी और पूरी दुकान जलकर राख हो चुकी है। चौथी महत्वपूर्ण खबर कूनो में चीतों के मूवमेंट से जुड़ी हुई, इनकी मौत के चलते चिंता लगातार बढ़ती जा रही है और अब दूसरे अभ्यारण्य में चीतों को बसाने की तैयारी है। पांचवी खबर जबलपुर से जुड़ी हुई, जहां एन आई ए ने छापामार कार्रवाई की है। अभी तक क्या तथ्य सामने आए इस बारे में आपको हम जानकारी देंगे। शुरुआत करेंगे नीमच से मिल रही बड़ी खबर के साथ, जहां दर्दनाक सड़क दुर्घटना सामने आई है। tractor trolley से car टकरा गई है। car में सवार तीन लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि चार लोग फिलहाल घायल अवस्था में अस्पताल में भर्ती कराए गए हैं। car सवार उज्जैन से नीमच की ओर जा रहे थे। car चालक को नींद आने की वजह से पूरी दुर्घटना हुई है। घायलों को सरकारी अस्पताल में फिलहाल पहुंचाया गया है। ये बड़ी जानकारी सड़क दुर्घटना से जुड़ी हुई कि तीन लोगों ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। अंदाजा आप लगा सकते हैं कितना भीषण ये हादसा रहा होगा। तस्वीरें आप देखिए, नीमच की तस्वीरें, tractor trolley से car टकरा गई। बताया जा रहा है कि car सवार को नींद का झोंका आने की वजह से ये सब हुआ और अचानक से गाड़ी अनियंत्रित होकर tractor trolley से टकरा गई। car में सवार तीन लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि चार लोग घायल अवस्था में अस्पताल में फिलहाल भर्ती करवाए गए हैं। उज्जैन से नीमच की ओर जा रहे थे। car चालक की लापरवाही की वजह से ये बड़ी दुर्घटना। और अब राजधानी रायपुर का जिक्र करेंगे, जहां लगातार चाकूबाजी की घटनाएं सामने आ रही हैं। युवक को एक बार फिर से चाकू मारा गया है। ओवरटेक करने से मना करने पर युवक के साथ चाकूबाजी हुई है। गंभीर हालत में इलाज युवक का लगातार जारी। मुजगहन थाना क्षेत्र का यह पूरा मामला है। घटना के बाद से आरोपी फिलहाल फरार बताया जा रहा है। राजधानी में चाकूबाजी की घटनाएं लगातार बढ़ती हुई, विवाद अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाए। हालांकि आपसी विवाद रहा। बताया जा रहा है कि ओवरटेक करने की वजह से आक्रोशित हुए और उसके बाद विवाद बढ़ा और चाकू मारकर वहां से आरोपी फरार हो गया। सही युगल इस पर हमें ज्यादा जानकारी देंगे। युगल, एक बार फिर से चाकूबाजी की वारदात, क्या जानकारी इस पर?
ये देखिए, ओवरटेक करने की बात को लेकर के पूरा विवाद हुआ था और जो पीड़ित संतोष सिंह है वो जा रहा था। इसी दौरान जो देवनारायण और दुर्गेश है दोनों ओवरटेक करते हैं और गलत तरीके से गाड़ी चला रहे थे और जब संतोष जी ने मना किया तो उस पर तैश आकर के उस पर कई जगहों पर चाकू से वार किया है। पेट और सीने में गंभीर चोटें आई हैं। उपचार के लिए उन्हें भेजा गया। फिलहाल पुलिस इन फरार आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है। अभी दो दिन पहले ही एक जो, जो गुंडा आदतन गुंडा बदमाश था उसने भी चाकू मारकर फरार हुआ था। हालांकि उस मामले में गिरफ्तारी हो चुकी है और अभी फिलहाल इस संतोष सिंह को जिन दो लोगों ने चाकू मारा है उसकी तलाश अभी पुलिस कर रही है। और इस तरह से राजधानी में चाकूबाजी की घटना है वो लगातार सामने आ रही है। छोटी छोटी और मामूली सी बातों को लेकर के इस तरह से तैश में आते हैं और चाकू से आ, हमला करते हैं। जी।
बिल्कुल, इस वारदात के आंकड़े भी अब लगातार युगल चौंका रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका फिलहाल इस जानकारी को साझा करने के लिए। भिंड से अगली बड़ी खबर की ओर बढ़ेंगे, जहां चार दुकान चाय दुकान में अचानक से भीषण आग लग गई। दुकान में रखा लाखों का सामान जलकर नष्ट हो चुका है। राहगीरों ने पुलिस को इस बारे में सूचना दी थी। मौके पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियों को बुलवाया गया। दमकल की टीम ने आग पर काबू पाया है। संस्कृति मैरिज गार्डन के पास ये दुकान स्थित है और देखिए कितनी भीषण आग थी। आसपास दुकानों को भी चपेट में ले सकती थी, लेकिन समय रहते फौरन इस पर काबू पाया गया। लेकिन दुकान में रखा सारा सामान जलकर नष्ट हो चुका है। चाय की ये दुकान थी जिसमें भीषण आग लगी। आग लगने की वजह अभी तक अज्ञात, लेकिन ये तस्वीरें निश्चित तौर पर अंदाजा लगाने के लिए काफी कि कितनी भीषण स्थिति मौके पर रही होगी। अफरा तफरी का माहौल बना। एक्सक्लूसिव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। मौके पर फायर ब्रिगेड की टीम पहुंची, फौरन आग पर काबू पाया गया। और अब राजधानी भोपाल से अगली बड़ी खबर, जहां दूसरे अभ्यारण्य में चीतों को बसाने की कवायद के बारे में जानकारी साझा की गई है। कूनो पार्क के अलावा दूसरी जगह बसाने की योजना अब बनाई जा रही है। गांधी सागर अभ्यारण्य मंदसौर, यहां पर चीतों को बसाने की तैयारी शुरू हो गई है। नौरादेही अभ्यारण्य, यहां पर भी चीतों को लाया जाएगा। इस बारे में भी सूचना जारी हो चुकी है। तैयारियों के लिए टाइमलाइन भी निर्धारित करने के निर्देश जारी हो चुके हैं। टाइमलाइन निर्धारित कर नवगठित प्रोजेक्ट चीता स्टीयरिंग कमेटी से अनुमोदन करवाने के निर्देश इसके लिए दिए गए हैं। तो लगातार दुखद सूचनाएं सामने आ रही थी। चीतों की मौत के मामले भी लगातार बढ़ते जा रहे थे और इस वजह से माना जा रहा है कि हो सकता है कि नौरादेही अभ्यारण्य और गांधी सागर अभ्यारण्य में जब उन्हें शिफ्ट किया जाए तो शायद उनकी हालत बेहतर हो, बेहतर तरीके से उस वातावरण में ढल सके। राजस्थान ले जाने पर भी पहले विचार चल रहा था, लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से राजस्थान ले जाना नहीं हो पाया। और अब चूंकि कूनो में लगातार मौत के मामले बढ़ते जा रहे हैं, इस वजह से दूसरे अभ्यारण्य में चीतों को बसाने की कवायद शुरू होती हुई। तो आप देख रहे हैं लगातार खबरें निकलकर सामने आ रही है जिसमें चीतों की मौत की जानकारी साझा की जा रही है, लेकिन क्या कुछ परिवर्तन होंगे और किस तरह से उन्हें शिफ्ट किया जाएगा, पूरी प्रक्रिया के तहत क्या कुछ होगा, ये हम समझ लेते हैं। सहयोगी वासु चौधरी हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। वासु, क्या प्रक्रिया अब आगे रहने वाली है, साथ ही साथ क्या एक्सपर्ट्स की तरफ से ये राय साझा की गई है कि वहां पर ले जाने से कोई परिवर्तन होगा?
निश्चित तौर पर अवंतिका, देखिए चीता प्रोजेक्ट जब इंडिया में शुरू हुआ, मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क को सेलेक्ट किया गया और जो चीतों की चीतों को अफ्रीका और नमी अफ्रीका और नमीबिया से लाया गया, कूनो में उनकी बसाहट की गई। उसके पहले ही तमाम जो बायोडाइवर्सिटीज़ को लेकर बात की जाए, एनवायरनमेंट को लेकर बात की जाए या फिर ऐसी तमाम उन ज़रूरतों को लेकर बात की जाए जो एक चीते को अपने वातावरण में चाहिए होती है, उसके सर्वाइवल के लिए इम्पोर्टेंट होती है, तो पूरे देश में इसको लेकर रिसर्च हुई और कूनो नेशनल पार्क को इसके इसके लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी पाया गया। और तमाम सारी वहाँ पर तैयारियां करने के बाद एक्सपर्ट्स की टीम वहाँ पर लगी रही, नमीबिया अफ्रीका के भी एक्सपर्ट्स की टीम मौजूद रही और चीतों पर निगरानी भी रखी गई और स्टेप बाय स्टेप उनको बाड़ों से बाहर निकाला गया, फिर जंगल में छोड़ा गया, उनका एक एरिया निर्धारित किया गया। लेकिन उसके बावजूद जो सफलता सोची जा रही थी वो नहीं मिल सकी। चीतों की आकस्मिक मौत वहां पर हुई और इसको लेकर अब एक बार फिर से वन विभाग जो है वो चिंतित नजर आ रहा है, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के संचालक हैं वो चिंतित नजर आ रहे हैं और एक्सपर्ट्स भी कहीं ना कहीं एक बार फिर से इस रिसर्च में जुट गए हैं कि अब कैसे चीतों को बेहतर सुविधाएं प्रदान की जाएं। एक मसौदा जरूर यहाँ पर तैयार हुआ है कि नौरादेही और गांधी सागर अभ्यारण्य में इन चीतों को शिफ्ट किया जाए, लेकिन इस पर अभी जो पूर्ण सहमति है वो नहीं बनी है।
जी
एक्सपर्ट्स की जो टीम है और जो वन विभाग के जो अधिकारी हैं वो लगातार इस पर मंथन कर रहे हैं, तो संभवतः बेहतर उनको एनवायरनमेंट देने के लिए वहां पे शिफ्ट किया जा सकता है।
जी
अवंतिका।
बिल्कुल, और उम्मीद यही कर रहे हैं कि सकारात्मक परिणाम इस परिवर्तन के सामने आए। बहुत शुक्रिया आपका वासु इस पूरी जानकारी को साझा करने के लिए। आगे देखना होगा किस प्रोसीजर के तहत इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाता है। बहरहाल हम आगे बढ़ते बात जबलपुर से मिल रही बड़ी खबर की करेंगे, जहां शहर में एक साथ सात जगहों पर एन आई ए का ज्वाइंट ऑपरेशन देखने को मिला है। एन आई ए और ए टी एस की तरफ से संयुक्त कार्रवाई। सिविल लाइन, ओमती, गोहलपुर और रद्दी चौकी तमाम वो इलाके हैं जहां पर रेड पड़ी है। मुस्लिम बाहुल इलाकों में जांच की प्रक्रिया लगातार चल रही है। एन आई ए और ए टी एस संयुक्त रूप से यहां पर जांच में जुटे हुए। शहर के सभी मुस्लिम बाहुल क्षेत्र अभी फिलहाल छावनी में तब्दील किए जा चुके हैं। कड़ी पुलिस की सुरक्षा यहां पर। ओमती में सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट ए उस्मानी के घर पर भी छापा पड़ा है। कई स्थानों पर हथियार और आपत्तिजनक दस्तावेज बरामद किए जा चुके हैं। तो कार्रवाई से जुड़ी हुई तस्वीरें भी आप देखिए। लगातार देर रात से ये कार्रवाई आगे बढ़ती हुई एन आई ए और ए टी एस की तरफ से संयुक्त रूप से ज्वाइंट ऑपरेशन। मुस्लिम बाहुल इलाकों में अक्सर संदिग्ध देखे जाते हैं, छुपे रहने की कोशिश करते हैं और इसी नेटवर्क को ध्वस्त करने की कवायद पुलिस की तरफ से। बीते दिनों भोपाल छिंदवाड़ा से भी एच यू टी के संदिग्धों की गिरफ्तारी हुई, हिरासत में उन्हें लिया गया और अब ये देखना होगा कि क्या इसी से रिलेशन की कोई संभावना या फिर किसी और साजिश को नाकाम करने के लिए एन आई ए और ए टी एस की तरफ से ये संयुक्त ऑपरेशन चलाया गया है।
और अब राजधानी भोपाल से अगली बड़ी खबर, जहां विवाहिता से रेप और धर्म परिवर्तन का मामला सामने आया है। रेप के बाद धर्म परिवर्तन कराने का मामला भी अब इस पूरे केस को लेकर उजागर हुआ है। कोहेफिजा पुलिस ने आरोपी पर केस दर्ज कर लिया है। कृष्णपाल और सावित्री के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। मुस्लिम महिला से रेप और धर्म परिवर्तन से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला सामने आया है। राजधानी भोपाल की पूरी घटना है। विवाहिता से रेप हुआ, धर्म परिवर्तन का भी इसमें एंगल अब सामने आ रहा है। रेप के बाद धर्म परिवर्तन करने का दबाव बनाया गया। कोहेफिजा पुलिस ने केस दर्ज किया है। कृष्णपाल और सावित्री के खिलाफ ये पूरा मुकदमा दर्ज हो चुका है। पहले महिला के साथ रेप और उसके बाद अब धर्म परिवर्तन के एंगल को लेकर भी पुलिस तफ्तीश में जुटी हुई। तथ्य खंगालने की कोशिश, आरोप कई सारे हैं लेकिन हकीकत क्या है इसकी जांच फिलहाल पुलिस के हाथों। राजधानी भोपाल की चूंकि पूरी घटना है, इसे लेकर पहले भी विवाद बढ़ता रहा, लेकिन अब चूंकि धर्म परिवर्तन का एंगल भी सामने आया है तो हो सकता है पुलिस अब और गंभीरता से इस पूरे मामले पर जांच करे। सही कि जितेंद्र ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ रहे हैं। जितेंद्र, अभी तक क्या कुछ खुलासे इस पूरे मामले को लेकर और आगे किस तरह से कार्रवाई की जाएगी?
देखिए, अगर बात करें तो ये कोई पूरे थाना पुलिस का पूरा मामला है, जहां पर जो आरोपी है कृष्णपाल और सावित्री, इनके खिलाफ तीन सौ छिहत्तर और धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया गया है। इन पर आरोप है कि जो है असम नागालैंड से एक महिला को ये लेकर आए थे चार साल पहले और उसे शादी का झांसा दिया गया। उसके बाद उसका धर्म परिवर्तन कराया जा रहा था, मारपीट की जा रही थी। इसके तहत कोईफिजा पुलिस ने मामला दर्ज किया और पूछताछ की जा रही है।
निश्चित तौर पर जितेंद्र, अब चूंकि पुलिस के हाथों में ये पूरी जांच है, लेकिन धर्म परिवर्तन के एंगल का खुलासा चार साल बाद इस तरह की खबर सामने आती है, आ, क्या तथ्य अभी तक सामने आए हैं इससे जुड़े?
देखिए, अगर बात करें तो जो पीड़िता है, महिला है, उसका नाम अफसा बताया जा रहा है। उसने आरोप लगाया कि जो आरोपी कृष्णपाल है उसने उसे कहा था कि उस शादी का झांसा दिया था और उसे भोपाल लेकर आया था।
हम्म
और नागालैंड की रहने वाली, असम की रहने वाली महिला है और उनके साथ जो सावित्री नाम की महिला है, इन दोनों ने मिलकर उसे प्रताड़ित किया और उसको अपना जो नाम बदलकर यहाँ पर भोपाल में रहने पर मजबूर किया।
हम्म
इन सारी चीजों के तहत पुलिस ने मामला किया दर्ज किया है और महिला को ये लोग असम से लेकर आए थे। बताया जा रहा है कि उसे धर्म परिवर्तन कराने का दबाव डाला गया और उसका महिला का मूल नाम अफसा बताया जा रहा है।
ठीक है, शुक्रिया आपका जितेंद्र इस जानकारी के लिए। और अब धार से अगली बड़ी खबर, जहां फूड पॉइजनिंग के शिकार हुए सत्रह लोग। सभी लोग शादी में से खाना खाकर ही लौट रहे थे और उसी दौरान उनको ये परेशानी शुरू हुई। बीमार लोगों को फौरन अस्पताल में दाखिल कराया गया और यहां पर धामनौद स्थित अस्पताल में उनका इलाज लगातार चल रहा है। अस्पताल में हालत अभी भी ठीक नहीं है, इस बारे में भी जानकारी। शादी समारोह से खाना खाकर लौटते हुए अचानक से परेशानियां बढ़ी, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां थी। सत्रह लोग फिलहाल फूड पॉइजनिंग के शिकार हुए, जिन्हें अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करवाया गया है। सावधानी बरतने की जरूरत। बीमार लोगों के अस्पताल में हालत फिलहाल स्थिर है, अभी भी किसी सुधार की कोई जानकारी सामने नहीं आई है। गंभीर ये पूरा मामला। सत्रह लोग एक साथ फूड पॉइजनिंग का शिकार हुए।
आगे बढ़ते हैं, राजधानी भोपाल से अगली बड़ी खबर है, जहां चड्डी बनियान गैंग की एक और करतूत सामने आई है। वॉर डिसेबल्स रिटायर्ड कर्नल के घर पर चोरी की गई है। कैश और लैपटॉप चुरा लगे चड्डी गैंग के लोग और सी सी टी वी कैमरे में पूरी गैंग की पूरी करतूत कैद हो चुकी है। चूना भट्टी थाना क्षेत्र की पूरी घटना, अक्सर सक्रियता देखी जाती है चड्डी गैंग की इसी क्षेत्र में और राजधानी भोपाल में एक बार फिर से इसी तरह की वारदात को अंजाम देते हुए पूरे गैंग के सदस्य नजर आए। देखिए सी सी टी वी कैमरे में ये पूरी तस्वीरें कैद हो गई हैं। रिटायर्ड कर्नल के घर पर चोरी हुई है और इन्हीं तस्वीरों के आधार पर पुलिस आगे की कार्रवाई में भी लगातार जुटी हुई। पहले भी कई बार इस तरह के मामले सामने आ चुके हैं। कानून व्यवस्था पर भी सवाल कि कैसे रिटायर्ड कर्नल के घर पर चोरी हो जाती है, बेखौफ होकर बदमाश आते हैं, घर में रखा सामान चुरा कर ले जाते हैं। और अगली खबर भी राजधानी भोपाल से ही, जहां नशे के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई देखने को मिल रही है। ई सिगरेट सहित नशे के प्रोडक्ट्स बेचने पर यह बड़ी कार्रवाई, धारा एक सौ चौवालीस के तहत कलेक्टर ने कार्रवाई की है। फ्लेवर्ड हुक्का और निकोटिन प्रोडक्ट पर यह गंभीर कार्रवाई। इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट जिसके निर्माण और प्रचार पर अब बैन है और इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट का अब से विज्ञापन भी नहीं किया जाएगा। आदेश का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ धारा एक सौ अट्ठासी के तहत कार्रवाई होगी। तो नशे के खिलाफ लगातार ये ऑपरेशन चलाया जा रहा है। मध्य प्रदेश में नशे को जड़ से खत्म करने की एक कवायद और अब फ्लेवर्ड हुक्का के खिलाफ भी ये छापामार कार्रवाई, जिसमें जैसे ही फ्लेवर्ड हुक्का इलेक्ट्रिक सिगरेट पाए गए फौरन बैन लगाने की कार्रवाई, साथ ही साथ प्रचार प्रसार भी इसका नहीं होगा। अगर नियमों का उल्लंघन किया जाता है तो एक सौ अट्ठासी धारा के तहत कार्रवाई होगी। और खंडवा की अब चर्चा करेंगे, जहां एस टी एफ की टीम ने छापामार कार्रवाई की है। एडवाइजरी कंपनी से दो युवकों को टीम अपने साथ ले गई है। टीम ने आनंद नगर में कंपनी के ऑफिस पर दबिश देकर कंप्यूटर का सी पी यू, लैपटॉप जब्त किया है। इन पर सेबी के एडवाइजरी नियमों का उल्लंघन करने का आरोप लग रहा है। उन्होंने शेयर मार्केट में रुपए इन्वेस्टमेंट करने के एडवाइस लोगों को दी, मुनाफे का दावा किया, लेकिन ग्राहकों के पैसे डूब गए, तो इसकी शिकायत पर यह फौरन कार्रवाई की गई। तो खंडवा से पूरी जानकारी सामने आई है, जिसमें दो लोगों को फिलहाल गिरफ्तार किया गया है। झांसा देकर ठगी का शिकार बनाते थे और चूंकि मुनाफे का लालच देते थे तो अक्सर लोग इनके जाल में फंस जाया करते थे।
हाँ, ऊपर ऊपर लिए छह हजार रुपये।
और अब जब ठगी का एहसास हुआ तो पुलिस की तरफ से ये बड़ी कार्रवाई और शिकायत करने के लिए जैसे ही लोग पहुंचे, फौरन पुलिस ने दबिश देकर दो युवकों को गिरफ्तार किया है।
डीमेट अकाउंट ओपन, टारगेट कितना होता था?
लैपटॉप और सी पी यू जब्त किए गए।
और भोपाल से ही अगली बड़ी खबर, जहां पहली बार भोपाल में एन टी सी ए की बड़ी बैठक होने जा रही है। देश भर के टाइगर रिजर्व की समस्याओं पर इस बैठक में मंथन होना है। अट्ठाईस और उनतीस को आई I F M campus में ये बैठक होगी। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र सिंह बैठक की अध्यक्षता करते हुए नजर आएंगे। बैठक में केंद्रीय पर्यावरण राज्य मंत्री अश्विनी चौबे भी शामिल होंगे। सांसद सुशील मोदी, दिया कुमारी, कीर्तिवर्धन सिंह भी इस बैठक का हिस्सा होंगे। बैठक में चीता प्रोजेक्ट पर भी समीक्षा की जा सकती है और चीता प्रोजेक्ट के लिए ग्यारह सदस्यीय स्टीयरिंग कमेटी का गठन हुआ है। आगे क्या कुछ रोडमैप रहेगा, किस तरह से विकास की बात होनी है, बाघों और चीतों के संरक्षण को लेकर क्या कुछ काम होने हैं, ये तमाम बातें इस बैठक में चर्चा का विषय रहेंगी। तो पहली बार एन टी सी ए की बैठक राजधानी भोपाल में रखी गई है। आई I F M campus में ये बैठक होगी। अट्ठाईस और उनतीस मई को बैठक होनी है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव बैठक की अध्यक्षता करते हुए नजर आएंगे। देश भर के टाइगर रिजर्व की समस्याओं पर मंथन होना है। न सिर्फ मध्य प्रदेश बल्कि हर राज्य पर फोकस होगा, लेकिन चूंकि भोपाल में पहली बार इस बैठक का आयोजन, इसलिए भोपाल के लिहाज से, मध्य प्रदेश के लिहाज से खास। और भोपाल से ही अगली बड़ी जानकारी, जहां बाघों के मूवमेंट को लेकर कॉलोनी वाले सतर्क हो चुके हैं। तेरह शटर से अमरनाथ कॉलोनी तक जाने वाला रास्ता बंद कर दिया गया है। कलियासौर डैम के आसपास वन विभाग ने पेट्रोलिंग बढ़ा दी है। आज से आम जनता के लिए रास्ता बंद कर दिया गया है। कलियासौर तेरह शटर के पास छह बाघ एक साथ देखे गए थे। फौरन कार्रवाई हुई है। फौरन वन विभाग का अमला ट्रैप कैमरे लगाकर उन्हें सर्च करने के लिए लगातार जुटा हुआ और इस बीच लोगों के लिए भी खतरा ये साबित हो सकता है, इस वजह से ये प्रतिबंध। बुलेटिन में इतना ही। देखते रहिए न्यूज़ एटीन।
हम इस वक्त मौजूद हैं बिलासपुर में।
मजिस्ट्रेट जहां गुजरते हैं वो रोड बहुत अच्छी है, बाकी गली मोहल्ले का कहीं पे कोई अंतर नहीं आया है।
बिलासपुर में तो विकास है ही नहीं है।
दो रुपए किलो चावल देने से कुछ नहीं होने वाला है।
विकास जैसा होना था वैसा हो नहीं पा रहा है।
जैसे अभी शराबबंदी की बात कही गई थी, आज यहाँ तो बाईस सौ करोड़ घोटाले में घुस गया वो।
सरकार झूठे वादे करती है जिन्हें वो पूरा नहीं कर पाती।
एक एक हजार रुपया लेके राशन कार्ड बना रहे।